हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel J L Jharkhand lives में। दोस्तों आज है 7 नवंबर और हम लोग यहाँ पर आज 7 नवंबर के झारखंड के महत्वपूर्ण Current Affairs क्वेश्चंस देखने वाले हैं। तो दोस्तों अगर आप JL-Jharkhand Live चैनल में अगर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही जो बेल आइकन बना हुआ है उसको प्रेस कर लीजिए ताकि आगे का जो भी अपडेट्स अगर वीडियो आएगी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको यहाँ पर मिल जाया करेगी। तो दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और दोस्तों पीडीएफ के लिए आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए। वीडियो के नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, आप वहां पर क्लिक कर हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। डेली शाम को 7 बजे वहां पर पीडीएफ प्रोवाइड कर दी जाती है, तो पीडीएफ के लिए हमारा टेलीग्राम ग्रुप जरूर ज्वाइन कर लीजिए। और दोस्तों चलिए हम लोग यहाँ पर आज के महत्वपूर्ण Current Affairs क्वेश्चंस देखते हैं। तो यहाँ पर आज का पहला प्रश्न है, झारखंड का एक खदान जहां ब्लास्टिंग का जिम्मा जो है वो महिलाओं को है। तो जितनी भी ब्लास्टिंग होती है उस खदान में जो ब्लास्टिंग की जाती है वो महिलाओं के द्वारा की जाती है। तो ऐसा कौन सा खदान है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी इज बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, बलराम प्रोजेक्ट है, जहाँ पर कि ब्लास्टिंग जो होती है वो महिलाओं के द्वारा किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी इज बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग यहाँ पर और भी डिटेल्स में देख लेते हैं। अगला प्रश्न है यहाँ पर 31 अक्टूबर 2021 को जयपुर में संपन्न 33वीं राष्ट्रीय जीत कुने डो प्रतियोगिता में झारखंड ओवरऑल कितने स्थान पर रहा है? तो हाल ही में 31 अक्टूबर 2021 को जयपुर में, राजस्थान के जयपुर में संपन्न हुई है 33वीं राष्ट्रीय जीत कुने डो प्रतियोगिता। इस प्रतियोगिता में झारखंड ओवरऑल कितने स्थान पर रही है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी इज बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, दूसरे स्थान पर। कितने स्थान पर? दूसरे स्थान पर रहा है झारखंड राज्य। तो ऑप्शन नंबर बी इज बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग यहाँ पर और भी डिटेल्स में देख लेते हैं। तो हाल ही में 31 अक्टूबर को जयपुर में संपन्न 33वीं राष्ट्रीय जीत कुने डो प्रतियोगिता में झारखंड के खिलाड़ियों ने कुल 11 स्वर्ण, 6 रजत तथा 4 कांस्य पदक जीत हासिल कर ओवरऑल दूसरा स्थान प्राप्त किया है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी इज बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। जैसा आप यहाँ पर पिक्चर में देख पा रहे हैं, ये सभी खिलाड़ी जो है वो उस प्रतियोगिता में शामिल थे। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं और अगला प्रश्न है यहाँ पर, झारखंड टेबल टेनिस एसोसिएशन द्वारा आयोजित 21वीं झारखंड राज्य टेबल टेनिस प्रतियोगिता में राज्य टीटी चैंपियन कौन बना है या फिर बनी है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए इज बिल्कुल सही आंसर रहेगा। ये है मनीषा रानी। कौन है? मनीषा रानी है जो कि चैंपियन बनी है। तो ऑप्शन नंबर ए इज बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो हाल ही में यहाँ पर 21वीं झारखंड राज्य टेबल टेनिस प्रतियोगिता का आयोजन किया गया था और इसमें टीटी चैंपियन जो बनी है वो मनीषा रानी बनी है। चलिए हम लोग यहाँ पर पूरे डिटेल्स में देख लेते हैं।
झारखंड टेबल टेनिस एसोसिएशन द्वारा आयोजित 21वीं झारखंड राज्य टेबल टेनिस प्रतियोगिता में रांची की मनीषा मुखर्जी हैं। इन्होंने ईस्ट भूमि की जो श्रुति महानंदा थी उनको 4-1 से हराकर झारखंड में चैंपियन बनने का गौरव हासिल किया है। तो ये कौन थी? मनीषा मुखर्जी थी। और पुरुष वर्ग की बात करें तो पुरुष वर्ग में वेस्ट सिंहभूम के शिवाजी राय ने रांची के देवेश कुमार को 4-1 से हराकर झारखंड चैंपियन बने हैं। तो महिला वर्ग में मनीषा मुखर्जी यहाँ पर चैंपियन बनी है और पुरुष वर्ग में शिवाजी राय है जो कि चैंपियन बने हैं। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर जो होगा ए इज बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं और अगला प्रश्न है यहाँ पर इकतीस अक्टूबर 2021 को झारखंड रत्न 2021 के अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है? ठीक है, यहाँ पर ऑप्शन छूट गए हैं लेकिन जो सही आंसर है वो यहाँ पर दिया गया है। तो 31 अक्टूबर 2021 को झारखंड रत्न 2021 के अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये है डॉक्टर दीपक गुप्ता। कौन है? डॉक्टर दीपक गुप्ता है, जिनको कि हाल ही में यहाँ पर झारखंड रत्न 2021 का पुरस्कार से नवाजा गया है, सम्मानित किया गया है। तो ऑप्शन नंबर सी इज बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग यहाँ पर इनके बारे में पूरी डिटेल्स में देख लेते हैं कि आखिर उन्हें क्यों झारखंड रत्न अवार्ड से सम्मानित किया गया है। तो दिल्ली में नेशनल वाईएमसीए के तत्वाधान में झारखंड के प्रसिद्ध कार्डियोलॉजिस्ट डॉक्टर दीपक गुप्ता को झारखंड रत्न 2021 के अवार्ड से सम्मानित किया गया है। यह अवार्ड लोक सेवा झारखंड द्वारा दिया गया है। डॉक्टर दीपक गुप्ता रांची में जन्मे हैं और रांची में ही उन्होंने पढ़ाई लिखाई पूरी की है। लखनऊ के Sanjay Gandhi post graduate institute से कार्डियोलॉजी की यहाँ पर जो है उन्होंने डिग्री ली थी। उसके बाद 2003 से झारखंड के लोगों की सेवा में जुटे हुए हैं। इन्हें अमेरिकन और यूरोपियन सोसाइटी से फेलोशिप भी प्राप्त हुआ है और इसलिए इन सभी उपलब्धियों के वजह से और समाज सेवा में यहाँ पर जो लगातार 2003 से सेवा करते आ रहे हैं, तो इस क्षेत्र में बेहतर कार्य करने के लिए यहाँ पर उन्हें झारखंड रत्न 2021 का अवार्ड्स यहाँ पर प्रदान किया गया है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर जो होगा सी इज बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो ये है डॉक्टर दीपक गुप्ता, ठीक है, यही है, इन्हीं को यहाँ पर झारखंड रत्न 2021 का अवार्ड प्रदान किया गया है। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं और अगला प्रश्न है यहाँ पर 1 नवंबर 2021 को किस देश के काउंसिल जनरल ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से झारखंड में निवेश को लेकर मुलाकात की है? ठीक है, तो हाल ही में किस देश के काउंसिल जनरल थे जिन्होंने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से झारखंड में निवेश को लेकर मुलाकात की है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी इज बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, जापान देश के। किस देश के? जापान देश के कौंसिल जनरल थे यहाँ पर, और उन्होंने मुख्यमंत्री, झारखंड के मुख्यमंत्री से उन्होंने मुलाकात की है ताकि राज्य में निवेश यहाँ पर किया जा सके। तो चलिए हम लोग यहाँ पर और भी डिटेल्स में देख लेते हैं। तो 1 नवंबर 2021 को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से consul general of Japan Nakamura Yutaka, उनका नाम है नाकामुरा युताका, ने झारखंड में निवेश को लेकर मुलाकात की है। ठीक है, तो ये जापान के कौंसिल जनरल थे। तो ऑप्शन नंबर डी इज बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, जैसा कि आप यहाँ पर पिक्चर में देख पा रहे हैं। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं और अगला प्रश्न है सेंट्रल कोल फील्ड्स लिमिटेड यानी कि सीसीएल का हाल ही में 1 नवंबर 2021 को कौन सा स्थापना दिवस मनाया गया है? ठीक है, तो यहाँ पर कौन सा स्थापना दिवस मनाया गया है सीसीएल का 1 नवंबर 2021 को? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी इज बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, सैंतालीसवां। कितने नंबर का? सैंतालीसवां स्थापना दिवस मनाया गया है हाल ही में 1 नवंबर 2021 को सीसीएल की सेंट्रल कोलफील्ड कोलफील्ड्स लिमिटेड की। चलिए हम लोग यहाँ पर पूरी डिटेल्स में देख लेते हैं कि आखिर इसकी स्थापना जो है वो कब की गई थी। तो यहाँ पर देख लीजिए, Coal India Limited Central Coal Fields Limited का सैंतालीसवां स्थापना दिवस 1 नवंबर 2021 को मनाया गया है। सीसीएल की स्थापना जो हुई थी वो 1 नवंबर 1975 ईस्वी को हुई थी। कब हुई थी? 1 नवंबर 1975 ईस्वी को सीसीएल की स्थापना की गई थी। तो ऑप्शन नंबर बी इज बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है यहाँ पर, रांची से किनका चयन कोल इंडिया में पार्ट टाइम डायरेक्टर के रूप में चयन किया गया है? ठीक है, कोल इंडिया में पार्ट टाइम डायरेक्टर के रूप में झारखंड की राजधानी रांची से किनका चयन किया गया है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी इज बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ये है डॉक्टर अरुण उरांव, जिनको कि हाल ही में यहाँ पर कोल इंडिया में पार्ट टाइम डायरेक्टर के रूप में चयन किया गया है। तो ऑप्शन नंबर सी इज बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग यहाँ पर पूरे डिटेल्स में इनके बारे में देख लेते हैं। तो कोल इंडिया ने छह non of official part time निदेशक की नियुक्ति की है। ठीक है, छः ऐसे यहाँ पर डायरेक्टर हैं, निदेशक हैं जिनकी की नॉन ऑफिशियल पार्ट टाइम के रूप में नियुक्ति की गई है। इसमें पूर्व आईपीएस और रांची के जाने माने क्रिकेटर डॉक्टर अरुण उरांव का नाम भी शामिल है। डॉक्टर अरुण पंजाब कैडर में आईपीएस थे। इनकी पत्नी गीता श्री उरांव भी झारखंड सरकार में शिक्षा मंत्री रह चुकी हैं। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर जो होगा वो ऑप्शन नंबर सी इज बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। डॉक्टर अरुण उरांव है जिनको कि कोल इंडिया लिमिटेड के पार्ट टाइम निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है।
चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं और अगला प्रश्न है यहाँ पर, चौवालीसवीं सीनियर राष्ट्रीय थ्रो बॉल प्रतियोगिता में झारखंड की सीनियर महिला टीम ने कौन सी पदक जीत हासिल की है? चौवालीसवीं सीनियर राष्ट्रीय थ्रो बॉल प्रतियोगिता का आयोजन हाल ही में किया गया है, तो इस प्रतियोगिता में सीनियर महिला टीम ने कौन सी पदक जीत हासिल की है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी इज बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, कांस्य पदक इन्होंने जीत हासिल की है, जो कि झारखंड की सीनियर महिला टीम है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी इज बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो throw ball federation of India और, और यहाँ पर देख लीजिए थ्रो बॉल एसोसिएशन हरियाणा की ओर से 29 से 31 अक्टूबर तक आयोजित चौवालीसवीं सीनियर राष्ट्रीय थ्रो बॉल प्रतियोगिता में झारखंड की सीनियर महिला टीम ने कांस्य पदक जीत हासिल किया है। ठीक है, कौन सा पदक जीत हासिल किया है? कांस्य पदक इन्होंने जीत हासिल किया है। तो ऑप्शन नंबर सी इज बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं और अगला प्रश्न है यहाँ पर, ऑक्सफोर्ड इंग्लिश डिक्शनरी के कोशिकारों ने साल का सर्वश्रेष्ठ शब्द किसे घोषित किया है? तो हर वर्ष जो है यहाँ पर ऑक्सफोर्ड इंग्लिश डिक्शनरी द्वारा एक साल का जो सबसे ज़्यादा चर्चित शब्द होता है उसे यहाँ पर सर्वश्रेष्ठ शब्द घोषित करती है। तो इस वर्ष जो है यहाँ पर ऑक्सफोर्ड इंग्लिश डिक्शनरी द्वारा किस शब्द को सर्वश्रेष्ठ शब्द घोषित किया गया है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी इज बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, वैक्स। ठीक है, इस जो शब्द का नाम है, शब्द कह लीजिए ये वैक्स है। वैक्स से संबंधित यहाँ पर है वैक्सीन से संबंधित। ठीक है, ये जो कोरोना काल में सबसे ज़्यादा जो चर्चित रहा है वो वैक्सीन से रहा है और उसी का यहाँ पर छोटा रूप जो है वो वैक्स है। ठीक है, तो वैक्स जो है वो सबसे ज़्यादा सर्वश्रेष्ठ शब्द यहाँ पर घोषित किया गया है ऑक्सफोर्ड इंग्लिश डिक्शनरी के द्वारा। तो ये याद रखिएगा, ऑप्शन नंबर बी इज बिल्कुल सही आंसर रहेगा। वैक्स जो है यहाँ पर वो सर्वश्रेष्ठ शब्द इस वर्ष का घोषित किया गया है। तो ऑक्सफोर्ड इंग्लिश डिक्शनरी के कोशकारों ने वैक्स को साल का सर्वश्रेष्ठ शब्द करार दिया है। उनके मुताबिक कोरोना वायरस चलते यहाँ पर कोरोना वायरस के कारण 2021 में उनके मुताबिक कोरोना वायरस के यहाँ पर जो वर्ष 2021 में टीकाकरण से जुड़े शब्दों के इस्तेमाल में ज़बरदस्त उछाल देखा गया है। वैक्स, डबल वैक्स्ड, अनवैक्स्ड और एंटी वैक्स सहित तमाम शब्द लोगों की जुबान पर छाए रहे हैं। सत्तावन हज़ार फीसदी बढ़ गया वैक्स शब्द का इस्तेमाल इस कोरोना काल में और चौदह दशमलव पाँच अरब शब्दों को पछाड़ कर साल का सर्वश्रेष्ठ शब्द जो है वो चुना गया है, वो वैक्स चुना गया है। ठीक है, तो ये याद रखिएगा, वैक्स जो है यहाँ पर वो सर्वश्रेष्ठ शब्द चुना गया है ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी के द्वारा। ठीक है, तो किस वर्ष यहाँ पर क्या कहा रखा गया सर्वश्रेष्ठ शब्द पिछले वर्ष क्या रहा था वो भी यहाँ पर देख लीजिए। तो कोरोना वायरस अनम्यूट वगैरह ये जो शब्दावली है यहाँ पर वो सर्वश्रेष्ठ शब्द जो है यहाँ पर वो देख लीजिए ऑक्सफोर्ड के द्वारा और ये कॉलिंस डिक्शनरी के द्वारा। तो कॉलिंस के द्वारा यहाँ पर लॉकडाउन पिछला वर्ष यहाँ पर सर्वश्रेष्ठ शब्द था और इस बार जो है यहाँ पर जो पिछले बार था ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी द्वारा वो कोरोना वायरस अनम्यूट ये सब जो है यहाँ पर वो सर्वश्रेष्ठ शब्द घोषित किया गया था। तो आप यहाँ पर प्रीवियस ईयर के भी देख सकते हैं। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं और आंसर ऑफ द डे है यहाँ पर। पिछले वीडियो में आपसे प्रश्न पूछा गया था कि झारखंड के कितने जिलों में जश्न परियोजना यानी कि joint action for sustainable health and nutrition का शुभारंभ किया गया है। तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी इज बिल्कुल सही आंसर रहेगा। आप लोगों ने मैक्सिमम लोग इसका सही आंसर कमेंट किए थे, जैसा कि मैं कमेंट बॉक्स में देख पा रहा था। तो झारखंड के चौदह जिलों में, कितने जिलों में? झारखंड के चौदह जिलों में जश्न परियोजना यानी कि joint action for sustainable health and nutrition का शुभारंभ किया गया है। चलिए हम लोग यहाँ पर इस परियोजना से संबंधित सारी डिटेल्स, महत्वपूर्ण फैक्ट्स यहाँ पर देख लेते हैं। तो झारखंड में महिलाओं और बच्चों को कुपोषण से निकालने के लिए झारखंड के चौदह जिलों के इकतीस प्रखंडों में जश्न कार्यक्रम का शुभारंभ किया गया है। तीन अगस्त दो हज़ार इक्कीस को ग्रामीण विकास सचिव मनीष रंजन ने जश्न परियोजना यानी कि joint action for sustainable health and nutrition का ऑनलाइन शुभारंभ किया है। इस कार्यक्रम से गर्भवती महिलाओं एवं बच्चों के पोषण एवं स्वास्थ्य मानकों में सुधार के लिए प्रयास किए जाएंगे। तो ऑप्शन नंबर बी इज बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं और यहाँ पर क्वेश्चन ऑफ द डे है यहाँ पर, इसका सही आंसर कमेंट करके आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। तो क्वेश्चन है यहाँ पर, झारखंड टी ट्वेंटी दो हज़ार इक्कीस की चैंपियन कौन सी टीम बनी है? झारखंड टी ट्वेंटी जो हर वर्ष यहाँ पर पिछले दो तीन वर्षों से आयोजित जो की जा रही है उसमें कौन सी टीम चैंपियन बनी है? चार ऑप्शन आपके यहाँ पर, Bokaro Blasters, Dhanbad Dynamos, Ranchi Raiders या फिर दुमका डेयर डेविल्स। तो आपको कमेंट करके बताना है कि झारखंड टी ट्वेंटी दो हज़ार इक्कीस की जो प्रतियोगिता थी उसमें कौन सी टीम चैंपियन बनी है। ठीक है, तो इसका सही आंसर कमेंट करने की कोशिश करिए दोस्तों कमेंट बॉक्स में। और ये थी यहाँ पर आज के झारखंड के महत्वपूर्ण करंट अफेयर क्वेश्चंस। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी, जरूर लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को आप लोग अपने दोस्तों के साथ अधिक से अधिक शेयर कर दिया करिए ताकि अन्य लोग भी यहाँ पर जुड़ सकें और झारखंड के महत्वपूर्ण करंट अफेयर के क्वेश्चंस देख सकें।